Hi guys, welcome back to my channel. तो आज हम बनाएँगे भुने हुए चनों के लड्डू। तो यहाँ पर मैंने चना लिया, इसको अच्छे से हमने पीस लिया है। ये बिल्कुल फाइन पाउडर बना के तैयार कर लिया है। बहुत tasty लड्डू बनते हैं, तो आप ज़रूर बनाएँ। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई लिया, इसमें डालेंगे देसी घी, मखाना लिया मैंने, इनके थोड़े टुकड़े कर लिया है जो बहुत बड़े हैं। और इस तरह हमने एक से दो मिनट घी में तल लेंगे। तलने से टेस्ट बहुत अच्छा लगता है, तो आप ज़रूर इस तरह बनाएं। अब किशमिश डाल देंगे हम यहाँ पर, दो चम्मच हमने किशमिश लिया। इन्हें बस इनको भी एक मिनट ही हमें घी में तलना है। अब निकाल लेंगे इनको। हल्का सा फूलने के बाद तुरंत हमें निकाल लेना, नहीं तो ये जल जाएंगे। इन्हें हमने निकाल लिया है। किया हुआ नारियल लिया है, उसको भी एक से दो मिनट हम इस तरह तल लेंगे। तो जब हम ड्राई फ्रूट को घी में तलते हैं तो लड्डू का टेस्ट दो गुना बढ़ जाता है। तो आप ज़रूर एक बार इस तरह बना के ट्राई करें। इसको भी हम निकाल लेंगे। अब जो हमने चना भुने हुए लिया था उसको हम उसी घी में डाल के अच्छे से भून लेंगे। घी कम लगे तो अब थोड़ा सा और डाल लेना। तो इस तरह हमने घी और डाल लेंगे। घी बहुत कम था तो हमने फिर से डाल लिया और अच्छे से हमें इसे भूनना है खुशबू आने तक। भुने हुए चने बहुत हेल्दी होते हैं, तो आप बच्चों को ज़रूर इस तरह लड्डू बना के खिलाएं। अब यहाँ पर मैंने अच्छे से दो से तीन मिनट भून लिया है, खुशबू अच्छे से आने लगी है। यहाँ पर हमने बूरा ऐड किया है, आप चाहें तो यहाँ पर गुड़ का इस्तेमाल कर सकते हैं, चीनी भी डाल सकते हैं। अब इनको अच्छे से हमें मिला लेना है, जो ड्राई फ्रूट हमने तल के रखा था। अब थोड़ा सा काजू, बादाम, पिस्ता डाल देंगे। इन सबको अच्छे से हमें मिला लेना है। यहाँ पर मैंने कोई चाशनी बना के नहीं तैयार किया। तो अच्छे से अभी गर्म है तो हल्का हाथों से हम इस तरह चम्मच से मिलाएंगे। थोड़ा ठंडा करने के बाद हम छोटे-छोटे लड्डू बना के तैयार कर लेंगे। तो देखिए हल्का ठंडा हो गया, अब अच्छे से हम हाथ से मिलाएंगे। तो चना में बहुत सारा ढेर भर कैल्शियम होता है, तो आप एक बार ज़रूर बनाएं। और इस तरह हमें गोल गोल बना के लड्डू बना के तैयार कर लेना है। तो मैंने इस तरह बना के तैयार कर लिया है। तो ये लीजिए बन के रेडी है। तो प्लीज़ अगर मेरी रेसिपी अच्छी लग रही तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। और ये देखिए बिल्कुल सॉफ्ट बन के तैयार हुए हैं। मुंह में घुल जाने वाले लड्डू भुने हुए चने की रेसिपी है। वॉचिंग नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे।